हेलो फ्रेंड्स, मैं वर्षा येवले मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम देखेंगे Raksha Bandhan स्पेशल थाली। तो चले फ्रेंड, फिर थाली बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम दाल तड़का तैयार करेंगे। तो दाल तड़का तैयार करने के लिए दाल कुकर में लगा लेते हैं। यहाँ पे दाल मैंने भिगा कर ली नहीं, सीधी धोकर ले ली है। एक कटोरी दाल ली है, जिसके लिए चार कटोरी पानी डाल देंगे। तो दाल में पानी डालने के बाद हम दाल में चुटकी भर हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच ऑयल डालकर कुकर का ढक्कन लगा लेंगे और कुकर गैस के ऊपर चढ़ाएंगे। हम लो टू मीडियम गैस के ऊपर दाल की तीन सीटियाँ निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल की तीन सीटियाँ निकाल ली है, आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये दाल हमारी बन चुकी है। देखिए पूरी तरह से गल चुकी है। बस इतनी हमें दाल गलानी थी। आप दाल को तड़का लेने के लिए ले लेते हैं। तो मैं दिखा भी देती हूँ आपको एक बार। देखिए कितनी बढ़िया तरीके से दाल गल चुकी है, एकदम पूरी तरह से गली नहीं और एकदम ऐसे खड़े खड़े नहीं है। इस तरह से हमें दाल को गला लेना था। तो अब गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में सबसे पहले ऑयल डालेंगे। तो ऑयल यहाँ पे हमारा गर्म हो चुका है। तो ऑयल में सबसे पहले राई डालेंगे, आधा चम्मच, आधा चम्मच जीरा। राई का और जीरे का अच्छे से तड़का लगने के बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। आप चाहो तो अदरक लहसुन की पेस्ट भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे अदरक लहसुन हरी मिर्च अच्छे से तेल में चटकने देंगे, हल्का उनका कलर चेंज होना चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच खड़ा धनिया हाथ के ऊपर क्रश करके, साथ ही में एक बड़ा टोमेटो बारीक कट करके। आप चाहो तो इस दाल तड़के में प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो आज मैं दाल में प्याज डालने नहीं वाली, बस टमाटर का इस्तेमाल किया है। टमाटर बस दो मिनट भूनना है। टमाटर भूनने के बाद आप इसमें हम डालेंगे कुछ पाउडर मसाले। कुछ पाउडर मसाले मतलब बस मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहो तो इसमें गरम मसाला, धना पाउडर आपके आपके हिसाब से आप दाल बना सकते हो। यहाँ पे मैं सिंपल सा दाल तड़का बना रही हूँ, जो खाने में भी टेस्टी हो और बनाने में आसान हो। तो यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर बस मसालों के साथ मिक्स कर ली। फिर जो दाल उबाल कर रख दी थी वो वाली उबली हुई दाल डाली। अब इसमें मैं ज़्यादा पानी ऐड नहीं करने वाली हूँ। जैसे होटल में गाढ़ा हम होटल में जाकर दाल तड़का खाते हैं ना, एकदम उसी टाइप का मैं बना रही हूँ। एकदम पतला नहीं, एकदम गाढ़ा नहीं। आप देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे दाल तड़का बन चुका है। आप चाहो तो इसमें पानी ऐड करके आपके हिसाब से दाल तड़का बना सकते हो। यहाँ पे दाल डालने के बाद बस दो मिनट दाल उबाल ली और ऊपर से थोड़ी सी धनिया पत्ती ऐड कर ली। तो यहाँ पे ये गर्मा गर्म हमारा दाल तड़का तैयार हो चुका है। तो अब दाल तड़का हमारा तैयार हो चुका है। दाल तड़का रख देते साइड में। अब बना लेते हम जीरा राइस। जीरा राइस भी एकदम झटपट तैयार करेंगे कुकर में। तो कुकर रख दिया है गैस के ऊपर। कुकर में मैंने एक चम्मच ऑयल डाल दिया है। ऑयल को अच्छे से बढ़िया तरीके से गर्म कर लेंगे।
तो ऑयल यहाँ पे हमारा गर्म हो चुका है तो ऑयल में सबसे पहले डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा यहाँ पे अच्छे से फूल चुका है तो इसमें मैं थोड़े से खड़े मसाले डालती हूँ। दो हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, साथ में दो तेजपान। हल्के मसाले चटकने के बाद यहाँ पे सीधे एक कटोरी चावल अच्छे से धोकर डालने हैं। यहाँ पे मैंने टुकड़ा चावल का इस्तेमाल किया है, आप चाहो तो साबुत बासमती चावल का इस्तेमाल कर सकते हो। तो चावल दो मिनट ऑयल में फ्राई करने के बाद स्वाद के अनुसार नमक डालना है। या यहाँ पे एक कटोरी चावल लिए है, उसके लिए दो कटोरी पानी डाल देना है। एक बार पानी के साथ चावल मिक्स कर लेने हैं, फिर कुकर का ढक्कन लगाना है और कुकर का ढक्कन लगाकर कुकर की दो सीटियाँ निकाल लेनी है। कुकर की दो सीटियाँ निकाल, कुकर की जब दो सीटी निकल जाएगी तो कुकर गैस पूरी तरह से कम करके पाँच मिनट रख देना है और पाँच मिनट के बाद आपका बहुत ही मस्त और खिला खिला यहाँ पे ये जीरा राइस तैयार हो जाएगा। तो ध्यान रखना है कि आपको कुकर की बस दो ही सीटियाँ निकालनी है और दो सीटी निकलने के बाद कुकर ठंडा होने के लिए पाँच मिनट रख देना है, फिर ही कुकर का ढक्कन खोलना है। तो देख सकते हो अपना कितना मस्त यहाँ पे ये जीरा राइस तैयार हो चुका है। ऊपर से थोड़ी सी धनिया पत्ती डाली है और आपको एक बार धीरे से चला कर भी दिखाती हूँ किस तरह से यहाँ पे ये पुलाव बन चुका है, मतलब जीरा राइस बन चुका है। और अभी तो गर्म ही है देखिए, और ठंडा होने के बाद तो और ज़्यादा पूरी तरह से खिला खिला हो जाएगा और कोई बोलेगा नहीं इसको हमने कुकर में तैयार किया है। अब हम अपने अगली रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो अब हम बनाएंगे भुना हुआ जीरा आलू। तो उसके लिए पैन रखा है, पैन में ऑयल डाला है, ऑयल को अच्छे से गर्म करके ले लेते हैं। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है तो ऑयल में सबसे पहले डालेंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा। राई जीरा हमारा अच्छे से फूल चुका है तो अब इसमें हम डालेंगे हाथ के ऊपर क्रश करके खड़ा धनिया एक चम्मच, साथ में दो तीन हरी मिर्च लाम स्लाइस में कट की हुई। चार आलू उबाल कर छिलके निकाल कर मीडियम पीसेस में कट कर लिए। अब उसमें हल्दी पाउडर आधा चम्मच, काली मिर्च का पाउडर एक चम्मच, धना पाउडर आधा चम्मच, चाट मसाला ऐड किया है और सब मसाले डालकर अच्छे से यहाँ पे आलू मिक्स कर लिया। अब इसमें हम थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे इतने ही मसाले डालने हैं भुने हुए आलू में, बाकी की कोई चीज़ ऐड नहीं की जाती। बस आप इसको अच्छे से चार पाँच मिनट गैस के ऊपर भूनना है। जितने अच्छे से ये भुनेगा आलू खाने में उतना ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे ये सब चटपटे मसाले हैं इस आलू में, ये आलू खाने में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। तो यहाँ पे अच्छे से मैंने आलू को दो चार मिनट मतलब पाँच छः मिनट भून लिया है और पाँच मिनट के बाद ये बढ़िया हमारा भुना आलू तैयार है। अब चलते हम अपनी अगली रेसिपी की तरफ। तो आप हम बनाएंगे पनीर की सब्जी। तो पनीर की सब्ज़ी भी बहुत सिंपल वाली दिखा रही हूँ, कोई भी इसको देखकर बना सकता है।
बस आपकी ये पनीर की सब्ज़ी 10 मिनट में मुश्किल से तैयार हो जाएगी। गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ाई है, एक चम्मच ऑयल डाला है। अब इसमें एक बड़ा प्याज, अदरक और लहसुन के पीसेस डाले हैं और एक हरी मिर्च तोड़ के डाल दी है। अदरक आधा इंच ली है और पाँच छः लहसुन की कलियाँ ली है। तो ये सब चीज़ें हल्की हमें भून लेनी है। जो हमारी पनीर की सब्ज़ी है ना, उसमें होटल जैसा टेस्ट आने के लिए आपको इसमें सात आठ काजू डाल देनी है। अब इन सब के साथ काजू भी आपको हल्के भून कर ले लेने हैं। साथ ही में इसमें हम एक बड़ा टोमेटो डालेंगे कट करके लाल वाला। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें इसके हिसाब से डाली है क्योंकि हम बस दो तीन लोगों के हिसाब से सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसके हिसाब से सब चीज़ें थोड़ी थोड़ी ले ली है। अगर आपको थोड़ी छः सात लोगों के लिए सब्ज़ी बनानी है, यही चीज़ें आप डबल बढ़ा कर ले लीजिएगा। तो यहाँ पे ये सब चीज़ें हमारी भून चुकी है, बस दो मिनट में भून जाती है। अब ये भुनी हुई सब चीज़ें मैंने मिक्सी में पीस ली है, हल्का ठंडा करके हमें ये सब चीज़ें पीस लेनी है। अब उसी कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे और ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। ऑयल यहाँ पे गर्म हो चुका है तो ऑयल में सबसे पहले हम ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा। तो तो यहाँ पे मैंने जीरा डाल दिया है। जीरा हमारा अच्छे से चटक चुका है तो जो चीज़ें हमने भून कर मिक्स में पीस ली थी वह वो वाली सीधे ऑयल में पेस्ट डाल देंगे और पेस्ट को अच्छे से दो तीन मिनट भून कर ले लेंगे। क्योंकि पहले ही सब चीज़ें भुनी हुई है तो इसको भूनने में बिल्कुल देर नहीं लगती, बस दो तीन मिनट में ये पेस्ट ऑयल रिलीज़ कर लेंगे। फिर उसमें हम थोड़े पाउडर मसाले ऐड करेंगे, लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर, एक चम्मच धना जीरा पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला। आप सब मसाले पेस्ट के साथ मिक्स कर लेते हैं, स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेते हैं। बस मिनट भर मसाले सब पेस्ट में भूनेंगे। फिर आपको सब्जी कितनी बनानी है उसके हिसाब से पानी ऐड कर लीजिए और पानी ऐड करने के बाद पानी हल्का उबालना शुरू हो जाए तो उसमें पनीर डाल दीजिए। अब पनीर डालने के बाद पनीर के साथ हम आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। सब चीज़ें फिर से एक बार चला लेंगे। अब गैस को मीडियम रखेंगे और मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से पाँच मिनट सब्जी उबाल कर ले लेंगे। तो अच्छे से पाँच मिनट आपको ये पनीर की सब्जी गैस के ऊपर उबाल लेनी है। पाँच मिनट के बाद अब गैस पूरी तरह से कम कर लेंगे। तो इस तरह से सब्जी तैयार होने में आपको सात आठ मिनट लगेंगे और जो सब्जी की पूरी प्रोसेस है, पूरी प्रोसेस आपकी बस दस बारह मिनट में कंप्लीट हो जाएगी और बढ़िया तरीके से आपकी ये पनीर की सब्जी खाने के लिए तैयार हो जाएगी। देखिए कितनी मस्त बन चुकी है। ऊपर से मैंने दो हरी मिर्च कट करके डाली है, साथ ही में थोड़ी सी धनिया पत्ती। आप चाहो तो इसके ऊपर आप कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास कसूरी मेथी है रखी हुई, लेकिन ज़्यादा तो सब्जी में हमारे यहाँ कसूरी मेथी पसंद नहीं करते तो इसलिए मैंने नहीं डाली। आप चाहो तो डाल सकते हो। कसूरी मेथी ने परफेक्ट आपका पनीर होटल जैसा ही लगेगा, ऐसे भी होटल जैसा लगेगा क्योंकि जो होटल की प्रोसेस होती है बिल्कुल वही प्रोसेस मैंने दिखाई है, लेकिन बहुत शॉर्टकट में दिखाई है और सिंपल से दिखाई है।
इस तरह से पनीर बनाओगे खाने में टेस्टी लगेगा, बनाने में आसान है। दिखने में आप देख सकते हो कितना मस्त बन चुका है, कलर टेक्सचर कितना प्यारा आ चुका है। तो यहाँ पे ये गर्मा गर्म हमारी मस्त चटपटी पनीर की सब्ज़ी खाने के लिए तैयार हो चुकी है। तो अब चलते हैं हमारे अगली रेसिपी की तरफ। अगली रेसिपी मतलब मैं आप पूरी तल कर दिखाऊंगी, क्योंकि पूरी का आटा लगाना, पूरी बेलना सबको आता है। मैं बस ये कंप्लीट थाली देखिए इसलिए तली हुई पूरी दिखा रही हूँ। और साथ ही में जो मैंने इस थाली में मिठाई रखी है वो मिठाई मैंने मार्केट से लाई हुई है, मोहन थाल है। अगर आपको कोई भी मीठा बनाना हो तो मेरे चैनल पे बहुत सारी मिठाई की रेसिपी है। खीर भी सब तरह की है, रवे की खीर, सेवई की खीर, हलवे भी बहुत तरह के हैं, बेसन का हलवा, पर आटे का हलवा, साथ ही में नॉर्मल सूजी का हलवा। आपको जो मीठा बनाना है आप बना सकते हो। और नॉर्मली त्योहारों में तो हमारे घर में मिठाई रखी होती है और बाहर से मीठा आता है, तो इसलिए मैंने इसमें मिठाई बनाना स्किप किया है। तो साथ ही में यहाँ पे हमारी पूरी थाली बनकर तैयार हो चुकी है, जिसमें ये पनीर है चटपटा, साथ में भुना आलू है, का अपना दाल तड़का है, जीरा राइस है, साथ में पूड़ी है और फिर यहाँ पे मैंने मोहन थाल लाई है मीठे में। तो मीठा रखे बगैर थाली तो पूरी होती नहीं, क्योंकि ये त्यौहार की थाली है। आप चाहो तो आपके हिसाब से जो पसंद हो वो मीठा इस थाली में रख सकते हो। आपको ये थाली की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताना बिल्कुल भी भूलिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना भी बिल्कुल ना भूले। फिर मिलेंगे इस न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।